आखिर हमारी बॉडी क्यों नहीं बनती, कमी क्या है? आ, हमारी बॉडी नहीं ban pati है पर सामने वाले की बन जाती है, या उसकी बन रही है मेरी नहीं बन रही है, या मेरी कम बन रही है उसकी ज़्यादा बन रही है। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SUPPLEMents VILLA परिवार में। जी हाँ दोस्तों, ये सिर्फ चैनल नहीं है, ये है SUPPLEMents VILLA परिवार। तो दोस्तों आज हम फिर हाजिर हैं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ, और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक वेरी वेरी कॉमन आपका क्वेश्चन, कंफ्यूजन जो आप बार बार हर बार लगातार करते हैं, वो होता है कि आखिर हमारी बॉडी क्यों नहीं बनती, कमी क्या है। आप बहुत सारी चीज़ें बताते हैं, आप अपना डाइट बता देते हैं, आप अपना एक्सरसाइज बता देते हैं, सप्लीमेंट ले रहा हूं पर फिर भी बॉडी नहीं बन रही है, क्या कारण है ऐसा? तो दोस्तों इन्हीं कुछ कारणों को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि हमारी बॉडी क्यों नहीं ban pati है, क्या है कमी हमारे अंदर आखिरकार कि जो है आ, हमारी बॉडी नहीं ban pati है पर सामने वाले की बन जाती है, या उसकी बन रही है मेरी नहीं बन रही है, या मेरी कम बन रही है उसकी ज़्यादा बन रही है। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चंस हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों देखिए, बॉडी बनना एक, मैं कहूँगा एक सबसे बड़ी चीज़ है इसमें कि ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है। सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि बॉडी बनना मतलब ऐसा नहीं है कि यार आज आपने सोचा और कल आपकी बॉडी बन जाएगी या महीना दो महीने में आपकी बॉडी बन जाएगी, ऐसा नहीं होगा। अब हमारी कमियां भी यहीं से स्टार्ट होती हैं, जिसमें मैं कहूंगा सबसे पहली जो कमी है ना वो ये है कि हम कभी भी मतलब एक्सरसाइज, अपने फिटनेस गोल्स जब डिसाइड करते हैं और उसके बाद उनको अचीव करने के लिए अपना स्टार्ट करते हैं, कुछ भी स्टेप हम लेते हैं, जिम जाना, सप्लीमेंट लेना, डाइट लेना, इस टाइप में कुछ भी लेते हैं, तो वो हम लेते हैं, सबसे बड़ा पॉइंट है ये, वो हम लेते हैं हमेशा जोश में, ना कि होश में। और दोस्तों जोश भी हमारा ऐसा होता है कि आज हमने जोश में सब कुछ कर लिया है कि हमने जिम में भी एडमिशन ले लिया है, हमने डाइट भी जो है परचेज कर ली है, हमने सप्लीमेंट भी परचेज कर लिए हैं, बट वो जोश जो है हमारा होता है क्षणभंगूर, मतलब टेम्परेरी, कि आज आ गया वो जोश और वो जोश फिर कल रहेगा मेंटेन, परसों रहेगा, तरसों रहेगा। पता लगा कि छह सात दिन बाद, हफ्ते भर बाद वो जोश हल्का होने लगा, हल्के हल्के होते होते पंद्रह बीस दिनों में वो जोश हो गया बिल्कुल ठंडा। अब उसके बाद में सारी चीजें पड़ी हुई हैं बस्ते में, जिम भी बस्ते में पड़ी हुई है, आपके सप्लीमेंट भी बस्ते में है, डाइट भी बस्ते में है। तो ये है सबसे बड़ी कमी। कभी भी हमको अपने फिटनेस गोल्स के लिए जब भी हम स्टार्ट करें, कोई भी स्टेप लें, वो हमको जोश में नहीं लेना है, वो हमको होश में लेना है। देखिए दोस्तों, जोश ठंडा गर्म होता रहेगा पर होश हमेशा मेंटेन रहता है, इसलिए आप हमेशा होश में लें ये स्टेप कि आपने क्या फिटनेस गोल डिसाइड किया है, क्या आप चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं। और होश में आप जब पूरा शेड्यूल आपका बन जाए कि हाँ भाई मेरे को ये टाइमिंग अब फिक्स कर ली है मैंने एक्सरसाइज के लिए, इस टाइप में अब मैं डाइट भी लूंगा, अगर मैं डाइट स्किप करता हूं तो रिप्लेसमेंट में क्या लूंगा, इस टाइप में जब आपने पूरा होश में, अपने होश और हवास में सब कुछ डिसाइड कर लिया है, then उसके बाद में आप अपना स्टेप लें अपने फिटनेस गोल्स की तरफ, पहला कदम बढ़ाएं। तो सबसे बड़ी कमी ये होती है हमारी।
दोस्तों, दूसरी कमी हमारी होती है कि हमने अपना फिटनेस गोल ही डिसाइड नहीं किया है। हमने ये नहीं देखा कि हम क्या चाहते हैं, हमने देख लिया कि सामने वाले की बॉडी ऐसी है, अब ऐसी बनानी है, अब तो कुछ हो जाए। काफी बार तो शर्तें लग जाती हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से बिना फिटनेस गोल डिसाइड किए सही फिटनेस गोल मैं कहूंगा आप स्टार्ट कर रहे हैं, वो भी बिल्कुल गलत है। सामने वाले को देखकर आप स्टार्ट कर रहे हैं, बिल्कुल गलत है। आप अपने आप को देखिए, आप देखिए कि आप क्या चाहते हैं। और दोस्तों, इसमें भी ना एक और चीज हम भूल जाते हैं कि हम ये नहीं देखते कि सामने वाले ने कितनी मेहनत की है, कितने दिनों में मेहनत की है, कितने सालों से वो लग रहा है, क्या डाइट फॉलो कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। बस हमने उसको देख लिया, उसके जैसी बॉडी बनानी है और वो भी बस अब फटाफट बन जाए। तो दोस्तों, मेरे हिसाब से ये बिल्कुल गलत फिटनेस गोल आप डिसाइड करते हैं। पहले आप अपने आप को जानें, समझें, पहचानें, उसके बाद अपना सही फिटनेस गोल डिसाइड करें, देन आप उसकी तरफ कदम बढ़ाएं। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। गलत फिटनेस गोल भी आपको या शॉर्ट टर्म या फिर किसी भी बहकावे में आके कोई फिटनेस गोल डिसाइड नहीं करना है। पहले अपने आप से पूछना है, अपने दिल से पूछना है कि आप क्या चाहते हैं, तब उसके बाद आप अपना स्टेप लें अपने फिटनेस गोल्स की तरफ, ताकि आपके फिटनेस गोल्स अचीव हो सकें। दोस्तों, तीसरी जो हम गलती करते हैं वो करते हैं कि हम अपने फिटनेस गोल के अकॉर्डिंग जो है अपने डाइट या एक्सरसाइज को डिसाइड नहीं कर पाते हैं। चलिए, हमने होश में जो है अपने फिटनेस गोल भी डिसाइड कर लिए हैं, सारी चीज सोच ली है, कदम भी आगे बढ़ा चुके हैं, बट हमने जाना नहीं अच्छे से कि हमारे कौन सी डाइट हमारे फिटनेस गोल को अचीव कराने में हेल्प करेगी, कौन सी एक्सरसाइज करेगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका वेट गेनिंग का गोल है और दोस्तों आप ले रहे हैं उसमें आ, जो है एक्सरसाइज कार्डियो ज्यादा कर रहे हैं या हाई इंटेंस वर्कआउट कर रहे हैं, तो दोस्तों आपका वेट गेनिंग गोल अचीव नहीं हो पाएगा। या फिर आप जो है वेट गेनिंग का गोल है और आप रनिंग कर रहे हैं तो नहीं हो पाएगा। या फिर आपका वेट गेनिंग का गोल है और आप जो है कैलोरी सरप्लस पे नहीं जा पा रहे हैं तो नहीं हो पाएगा। या फिर अगर हम दूसरी चीज देखते हैं कि अगर आपका वेट लॉस का गोल है और आप कैलोरीज मैनेज नहीं कर रहे हैं, आप जो है डाइट पर कंट्रोल नहीं कर रहे हैं, क्या खाना है कब खाना है ये आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, कैसी एक्सरसाइज करनी है नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं, पता लगे कि आपका वेट लॉस का गोल है और आप जो है लो इंटेंस वर्कआउट कर रहे हैं और उसमें भी जो है मतलब आपका कि यहां मोबाइल पे लग गए, वहां मोबाइल पे लग गए और जो है उसमें ना कार्डियो एक्सरसाइज आपने इंक्लूड की, ना फंक्शनल ट्रेनिंग इंक्लूड की, तो दोस्तों फिर आपको रिजल्ट नहीं मिल पाएंगे। तो हमको जो है अपने फिटनेस गोल के हिसाब से ही अपनी डाइट और अपनी एक्सरसाइज भी डिसाइड करनी चाहिए। कभी भी हमको जो है ऐसा नहीं है कि हमने जो है फिटनेस गोल तो डिसाइड किया नहीं है या कर लिया है, उसके बाद में हम जो है डाइट या एक्सरसाइज में कुछ कमी छोड़ रहे हैं, या फिर वो हमको समझ नहीं आ पा रही है कि हम किस तरीके की एक्सरसाइज करें, किस तरीके की डाइट लें। तो ये भी हमको जो है पहले से पहले डिसाइड करना चाहिए, समझना चाहिए, ताकि हमारे फिटनेस गोल्स हमेशा अचीव हो सकें और सही से अचीव हो सकें। दोस्तों चौथा कारण होता है अपने फिटनेस गोल से बॉडी ना बनने का, वो होता है कि गलत सप्लीमेंटेशन चूज करना। जी हां दोस्तों, देखिए जब आपने जो है अपने जो है होश में अपने फिटनेस गोल डिसाइड कर लिए, आपने कदम भी स्टार्ट कर दिया है, आपने एक्सरसाइज भी जो है सही जो है कर रहे हैं, आप डाइट भी सही ले रहे हैं, पर आपने सप्लीमेंट जो है सही डिसाइड नहीं किया। फॉर एग्जांपल किसी को वेट लॉस करना है और वो जो है लीन गेनर या मास गेनर खरीद ले तो वो बिल्कुल गलत है। या फिर वो जो है ऐसा प्रोटीन ले ले लाइक जैसे प्रो एनटीएम हो गया या नाइट्रोटेक वगैरह हो गया जो कि गेनिंग प्रोटीन्स में आते हैं, तो गलत होगा। या फिर अगर हम दूसरी तरफ देखें किसी को वेट गेन करना है और वो जो है प्रोटीन ले रहा है, वो भी आइसोलेट, उसने सोचा कि यार महंगा प्रोटीन है, बेस्ट फॉर्म है तो इसे ही ले लूं बजाय मास गेनर के या वेट गेनर के, तो उसको निराशा हाथ लगेगी। तो दोस्तों हमको जो है सप्लीमेंट भी अपने गोल के हिसाब से सही डिसाइड करने हैं, और सप्लीमेंट क्या डिसाइड करना है क्या नहीं डिसाइड करना है, इसके लिए SUPPLEMENTS VILLA फैमिली है आपके पास, आप फॉलो कीजिए, आप जुड़िए SUPPLEMENTS VILLA परिवार से। तो ये चीज भी आप ध्यान रखेंगे कि आपको सही सप्लीमेंट चूज करना है, गलत सप्लीमेंट चूज नहीं करना है, ताकि आपके फिटनेस गोल्स जो है जल्दी अचीव हो सके। सप्लीमेंट हम ले क्यों रहे हैं यार, इसीलिए तो ले रहे हैं ताकि थोड़ा जल्दी हमारे फिटनेस गोल अचीव हो जाएं। पता लगे आपने गलत सप्लीमेंट लिया है और आपके फिटनेस गोल जो है और डिले हो गए हैं और पीछे चले गए हैं, तो उसका कोई फायदा नहीं है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। और दोस्तों हमारा पांचवा कारण होता है रेगुलर ना रह पाना या फिर इरेगुलर रहना। जी हां दोस्तों, आपने भी देखा होगा कि हम जो है जिम भी स्टार्ट कर दिए, सारी चीजें, दो महीने तो हमने जो है बहुत बढ़िया की, रेगुलर एक्सरसाइज की, हम हफ्ते में जो है पांच दिन वर्कआउट कर रहे हैं, डाइट ले रहे हैं, और तीसरे महीने से हम जो है वर्कआउट कर दिया हमने जो है तीन दिन, हमने वर्कआउट कर दिया दो दिन, आज दोस्त ने छुट्टी कर ली, एक्सरसाइज पार्टनर ने छुट्टी कर ली तो मैंने भी छुट्टी कर ली। तो इस तरीके से दोस्तों अगर हम करेंगे तो हमारे फिटनेस गोल्स अचीव नहीं हो पाएंगे। हमको लगातार, हमको रेगुलर भी रहना होगा। ये भी बहुत बड़ा कारण है कि हम रेगुलर नहीं रह पाते हैं अपनी एक्सरसाइज में, अपनी डाइट में, सप्लीमेंटेशंस में, किसी में भी। जो इरेगुलरिटी है, जो आप कभी चले गए कभी नहीं गए, ये भी आपके फिटनेस गोल्स को पीछे ले जाएगी। यह ये भी कारण है कि आपकी बॉडी नहीं ban pati है। तो दोस्तों ये सारे कारण जो हैं अगर आप देखेंगे तो ये एक दूसरे से जुड़े भी हुए हैं कि आपका जो है होश में जो है एक्सरसाइज गोल डिसाइड करना, आपकी डाइट फॉलो करना, जिम रेगुलर जाना, आपके सप्लीमेंट सही सिलेक्ट करना, ये एक दूसरे से ही जुड़े हुए हैं। अगर आप एक स्टेप सही लेंगे तो और बाकी स्टेप भी अपने आप ठीक होते चले जाएंगे, बट आपको नो डाउट यार कंसंट्रेशन तो करना ही पड़ेगा। तो इसलिए ये कुछ कारण मैंने आपको बताए हैं, कॉमन कारण हैं, आप भी समझ रहे होंगे। और अगर आपके अंदर भी इन कारणों में से कोई एक है तो उसे सुधार लें अगर आपको बॉडी बनानी है या फिर अपने फिटनेस गोल्स अचीव करने हैं। दोस्तों अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर आपको निराशा हाथ लगेगी। एट the end जो है आप इसका दोष जो है खुद को ना देते हुए दूसरों को देंगे या सप्लीमेंट को देंगे, या कहेंगे कि यार ये तो जिम बेकार थी या सप्लीमेंट बेकार था, अरे यार ये तो डाइट ही बेकार थी, इस टाइप में। दोस्तों अपने अंदर झांकें जरा, देखें आप कि आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे। ये जो मैंने आपको मेन मेन कॉमन कारण बताए हैं, इनमें से कोई एक कारण आपके अंदर तो नहीं छुपा बैठा। अगर बैठा है तो उसे बाहर निकालो और अपने फिटनेस गोल्स की तरफ कमर कस लो, फिटनेस गोल्स अचीव जरूर होंगे। और थोड़ा सा धैर्य रखें, क्योंकि यार बॉडी बनाना, फिटनेस गोल्स अचीव करना कोई एक दो दिन का खेल नहीं होता है, इसमें एक टाइम लगता है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो से आप समझ पाए होंगे। सारी फैमिली मेंबर्स के लिए मेरी वीडियो थी कि अब वो अगर अपने फिटनेस गोल्स अचीव करना चाहते हैं तो आप ये कारण या इनमें से कोई एक कारण या कोई भी आप जो है इस तरह की एक्टिविटी ना करें ताकि आपके फिटनेस गोल्स अचीव हो सकें, वो भी जल्दी से जल्दी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, काम की लगी होगी। आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है तो पूछिए, मैं उसका रिप्लाई करूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और कोई भी ओरिजिनल सप्लीमेंट किसी भी तरह की कोई भी आपको नॉलेज चाहिए, गाइडेंस चाहिए तो वो मिलेगी SUPPLEMENTS VILLA परिवार पे। आज के वीडियो में इतना ही, अगली बार मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नए सप्लीमेंट के साथ, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए बचे फेक माफिया से। Original supplements के लिए SUPPLEMENTS VILLA को याद रखें। नमस्ते।